हेलो दोस्तों तो जन्माष्टमी की आप लोगों को बहुत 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 बधाइयाँ। और गाइस जन्माष्टमी की एक रात पहले जो फेस्टिवल होता है ना, वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। क्योंकि उस समय कृष्ण भगवान का जन्म होने वाला था तो रात को 12 बजे एक्चुअली मनाई जाती है। तो मैं भी वही जन्माष्टमी मनाने अपने घर के पास में हरि मंदिर गई और ये देखिए मैंने वहाँ पे देखे मेला लगा हुआ था। मुझे तो एक्सपेक्टेड ही नहीं था कि इतने बड़े लेवल पे ये सब हो रहा होगा। बट यहाँ पे ऐसे कुछ फ्लावर्स वगैरह की दुकानें थी और बहुत सारे जो चीज़ें होती हैं ना बच्चों की, स्पेशली वो था। लेकिन पता है क्या, मैंने एक बार रियलाइज़ करी कि जब मैं बचपन में छोटी थी ना, तब मैंने जो जन्माष्टमी मनाई थी उसमें बहुत ही अलग मतलब हर जगह झांकी होती थी। हाँ, और झांकी में मतलब ऐसा होता था अच्छे अच्छे बड़े बड़े घरों के बच्चे जो गोरे गोरे चिट्टे चिट्टे बच्चे होते थे ना, उनको उठा के जो है ना राधा कृष्ण और कृष्ण भगवान बनाया जाता था और वो बच्चे भी बड़े खुश होते थे। पर अब वो थोड़ा सा कल्चर चला गया है, अब चीज़ नई चीज़ों ने रिप्लेस कर लिया है। अब ऐसा नहीं है कि आ, मतलब मुझे कहीं पे झांकी ही नहीं दिखी यार। मतलब मुझे बचपन की बात याद है कि हर गली गली में झांकी लगी होती थी, you know. सो ये था हमारा मंदिर का पूरा का पूरा परिसर और मंदिर के परिसर में जो है बहुत मतलब गाने वगैरह चल रहे थे कृष्ण भगवान के। और मैं तो काफ़ी सालों बाद आई हूँ, मतलब मान के चलो आप मैं बीस साल बाद आई हूँ इस मंदिर में। <laughs> बीस साल पहले मैं आया करती थी। सो it's like this. और मैंने फिर थोड़ा सा ढूंढना शुरू किया, यार कहीं पे कोई तो झांकी लगी होगी, मंदिर है इसमें। और मेरे को कहीं कोने में थोड़ी से कुछ आर्टिस्ट दिखे तो मैं उधर गई और मैंने उनका थोड़ा सा रिकॉर्डिंग करी। पर इतने ढीले लग रहे थे ना ये आर्टिस्ट, मतलब ऐसा लग रहा था बोर हो रहे हैं यहाँ पे बैठे हुए, just just see their faces you know. But मुझे कृष्ण भगवान बहुत अच्छे लगे, जिस तरह से उसने एकदम ऐसे बांसुरी पकड़ी ना तो बहुत क्यूट लग रहा था। <laughs> और ये है हमारे महादेव। और बात यह है कि ये अब मतलब वैसा माहौल नहीं रहा है कि मतलब घरों के बच्चे नहीं निकलते इन चीज़ों के लिए, स्पेशली आर्टिस्ट हायर करे जाते हैं। और ये हमारे प्रसाद जो देने का जो जगह होती है ना, मतलब सब कुछ का, यार यहाँ पे ना कोई डोनेशन वाला चक्कर नहीं था, पता है, कोई डोनेशन नहीं मांग रहा था, कुछ नहीं। और ये अपने लड्डू गोपाल जी को हम झूला झुलाने के लिए जो है पूरी की पूरी लाइन लगी हुई थी यार, काफ़ी लंबी लाइन थी, मतलब इतनी छोटी लाइन नहीं थी, वो देखो दूर तक लाइन चली जा रही है। तो अब मैं आई हूँ तो लड्डू गोपाल जी का तो दर्शन करने ही थे। तो ये है हमारे, मैं मंदिर का अंदर का दिखाती हूँ आपको, ये हमारे कृष्ण भगवान जी थे और ये है हमारे महाकाल मतलब महादेव जी। और यहाँ पे वैसे लोग जल चढ़ा रहे थे, पर मुझे लगा रात को जल नहीं चढ़ाना चाहिए तो मैंने तो नहीं चढ़ाया। और ये मैं समझना कि मैंने वीडियो बनाते हुए ये सब किया। ये हमारे राम भगवान और सीता माता हैं। और मैंने जो है ना पहले प्रेयर कर ली थी, उसके बाद ये वीडियो बनाई थी। यार मुझे लग रहा है मुझे माता रानी का बुलावा आ रहा है। मुझे हर जगह वैष्णो देवी के ना आजकल पोस्टर और सब कुछ दिख रहे हैं। And I am so glad आज मेरी मदर ने भी बोल दिया कि तुम चली जाओ वैष्णो देवी खुद ही। <laughs> तो यहाँ पे तो थोड़ा सा प्रसाद मतलब ऐसा था कि मतलब अब ये मंदिर के अंदर का तो मैंने तीन मंदिर है मेन मैंने आपको दिखा दिए। अब मैं लग गई हूँ लाइन में, क्योंकि ऑब्वियसली बात है अब मैं यहाँ इतनी दूर आई हूँ तो ये तो बहुत ही अजीब सा लगता है कि मैं झूला ना झुलाऊँ, ऐसे चले जाऊँ। तो गाइस ये तो हमारा लाइन में लगी हुई थी मैं तो मैंने थोड़ा सा वीडियो निकाल लिया, बट मैं बहुत ही बेकार दिख रही थी तो मैंने एकदम ढंग से बंद भी कर दिया। और मेरी बारी आई और मैंने थोड़ा सा जितना रिकॉर्ड कर सकती थी कोशिश करी रिकॉर्ड करने की, ताकि मैं आप लोगों को बहुत अच्छे से दिखा सकूँ अपने प्यारे जी कृष्ण भगवान। और ये I hope आप लोगों को जिस जो लोग नहीं गए हैं, जो नहीं जा पाए हैं मंदिर, जैसे मेरी मदर नहीं जा पाई, मेरी मौसी शायद नहीं जा पाई, तो उनके लिए वीडियो बहुत अच्छी इंटरेस्टिंग होने वाली है। मुझे बताशे मिले प्रसाद में, और ये भी मुझे मिलने वाला था गुआवा, लेकिन ये उस बच्चे को मिल गया, पर चलो it's okay. और ये बाहर ना भिखारी थोड़े बैठे हुए थे, और जैसे ही मैंने वीडियो बनाया तो एकदम से वो <laughs> तेज़ी से चिल्लाने लगे, तो बहुत मज़ा आ रहा था यार। बाहर ना एकदम मेले जैसा लग रहा था। अभी मेले का भी मैं बनाऊँगी, मेला भी आने ही वाला है। तो ये कुछ चीज़ें थी एक्चुअली डेविल का ये सब चीज़ें लगी हुई थी। मेरे को ये लट्टू जो है ना, मैंने सोचा अपनी कैट्स के लिए मैं लट्टू ख़रीद लेती हूँ, और मैंने इनसे बात करी। I think कुछ मुझे थर्टी रुपीज़ में उन्होंने दिया। यार ये चीज़ें ना अच्छी होती हैं, पता है, छोटे छोटे ये जैसे ये आइटम है, जैसे डम डम बना रहा है, तो इससे क्या होता है ना, एटलीस्ट एक चीज़ हो जाती है कि लोगों को एक जॉब मिल जाती है, कमाई हो जाती है लोगों की, है ना। तो ये चीज़ों के हिसाब से ये सब चीज़ें बहुत अच्छी हैं, और मुझे तो बहुत अच्छा लगा। तो मैंने ये जो ड्रम बजाया था, बच्चा था ना चश्मा लगा हुआ, मैंने वो ले लिया और मैंने यहाँ पे आके उसको बजाने की कोशिश करी अपने कैट्स का। मेरे पर मेरी कैट्स ऐसी हैं ना, मतलब कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता उन्हें किसी चीज़ से। उन्होंने बिल्कुल नकार दिया सिरे से, उन्हें घंटा फ़र्क नहीं पड़ा ये क्या बज रहा है क्या नहीं, उन्हें खाने से मतलब था। तो मैं अब आपको दिखाती हूँ कि वापस मैं, पता है मैं घर वापस आ गई थी, फिर मैं वापस गई वहाँ मेले में रिकॉर्ड करने के लिए, क्योंकि मैंने दूसरा पोर्शन तो रिकॉर्ड ही नहीं किया था, मैंने बाद में देखा स्कूटी पे जाते हुए। तो ये दूसरे पोर्शन में और चीज़ें लगी हुई थी, जैसे यहाँ पे ये जो शॉप है इसमें बास्केट्स लगी हुई हैं छोटी छोटी। मुझे याद है कि मैं बॉम्बे में थी तो किटन्स को लेके जाती थी इतनी छोटी छोटी बास्केट्स में। वैसे तो ये चीज़ें हमें रेगुलरली मिल ही जाती हैं, पर वो मेले में ना कुछ अलग सा ही मतलब इंटरेस्ट और मज़ा सा आता है, ऐसा मन करता है ख़रीद लो। और ये कुछ कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मतलब बाज़ार में ऐसे हाट की तरह बिक रही थी, तो I hope आप लोग अच्छी लग रही होंगी।
और उसके अलावा यहाँ पे ना ट्रैम्पोलिन वगैरह भी था जिस पे कूद रहे थे बच्चे। ये अपना शॉप है जिस पे आ, ये ये देखो ट्रैम्पोलिन है तो इस पे ना बच्चे कूद रहे थे ऐसे ऐसे कर रहे थे। तो बहुत मज़ा आ रहा था। बच्चों के लिए बहुत अच्छा होता है मेला। और ये शॉप्स हमारी नीचे लगी हुई हैं और मैंने तो कुछ ख़रीदना नहीं था। देखो ये तो छोटे बच्चे जिनके घर में हैं वो ख़रीद सकते हैं। मेरे तो ये कार वगैरह किसी काम के नहीं थे। और मैंने तो दो ही चीज़ें ख़रीदी बट मैंने ख़रीदी क्योंकि मुझे लगता है सपोर्ट करना चाहिए ऐसे लोगों को। और यहाँ पे कुछ ऐसे मतलब रिंग्स वगैरह ये सब मिल रही थी। और रिंग्स वगैरह मतलब लोग ख़रीद रहे थे जिनको ख़रीदना था या जिनको अच्छा लग रहा था वो ख़रीद रहे थे, मुझे तो नहीं ख़रीदना था। तो गाइस अब आते हैं हमारे खाने वाले सेक्शन पे। तो खाने वाले सेक्शन में जो है ये अंकल ना काफ़ी देर से ये बुलबुले उड़ा रहे थे, पर कोई आ नहीं रहा था इनकी शॉप पे। तो अभी ना ये सब स्टार्ट नहीं हुआ है। मैंने जो रिकॉर्ड किया तो शाम को आठ बजे के करीब मैंने रिकॉर्ड किया था, बट एक्चुअली में जो स्टार्टिंग होगी ना ये नौ बजे के बाद, नौ दस बजे के बाद लोग आएंगे, क्योंकि बारह बजे कृष्ण उत्सव मनाया जाता है ना, तो इस तरह से। और यहाँ पे भी टिक्की वाले और चाउमीन वाले भी बैठे हुए थे, ठीक है। मुझे तो, मैं तो बहुत ज़्यादा ही खा चुकी हूँ और <laughs> मेरा तो I guess guys आप लोगों को आज का ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना मेरे वीडियोस को। और मैं तो वैसे चाहती हूँ कि मैं रोज़ ही कुछ ना कुछ ऐसा बनाती रहूँ, लेकिन सहारनपुर यार छोटी सी तो सिटी है, इतना कुछ होता नहीं है। और ये वापस आ गई हूँ मैं अपने कैट्स के रिएक्शन को दिखाने के लिए। मुझे लगा शायद लट्टू से कुछ रिएक्ट कर देंगे, पर इन्होंने कोई भी ऐसा रिएक्शन नहीं दिया जो मैं डाल दूँ और ये वायरल हो जाए video. So it's like this. और ये था हमारा आज का जन्माष्टमी, बहुत अच्छे से मनी। I hope आप लोग को ये ये जो बेचारा बच्चा है ये बजा बजा के ड्रम थक गया, लेकिन मेरी कैट जो थी उसने मतलब बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखाया उसके अंदर। <laughs> तो I hope आप लोगों को अच्छा लगा। अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। Take care, bye.